जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। रुक करते हैं बिहार की तरफ। चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले जा सके। दोस्तों आप सभी को बता दें कि जो भी छात्र यहाँ पर बिहार में बीपीएससी फेज टू की तैयारी करना चाहते हैं टीचर रिक्रूटमेंट में, उनके लिए कुछ बुक मैं रिकमेंड कर रहा हूं। इस बुक को जरूर अपने पास रखिए, ताकि देखिए समय तो बहुत कम दिया गया है आपको पढ़ाई करने को लेकर, लेकिन ये बुक आपके लिए रामबाण साबित हो सकता है। जैसे कि जो भी छात्र यहाँ पे कक्षा नौ से दस के लिए या इलेवन से ट्वेल्थ के लिए सामान्य अध्ययन की परीक्षाओं की तैयारी करना चाहते हैं, या उसमें जो है गणित, तर्क शक्ति यानी कि मैथ रीजनिंग और यहाँ पे जो है जीके जीएस और करंट अफेयर का सेशन जो है आप लोग देखना चाहते हैं, तो ये प्रैक्टिस बुक जो है आपके लिए बेहतरीन होगा, जिस बुक का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, आप इसको खरीद सकते हैं। जो छात्र यहाँ पर कक्षा नौ से दस में तैयारी कर रहे हैं गणित विषय को लेकर, उनके लिए प्रैक्टिस सेट बुक जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो ये बुक अपने पास रख सकते हैं बीपीएससी टीआरई टू को लेकर। यही नहीं, जो छात्र यहाँ पे हिंदी भाषा की परीक्षा के लिए यानी कि अप्लाई करते हैं, उनके लिए भी यहाँ पे बता दें कि ये बुक इंपॉर्टेंट है, जो कि एनसीईआरटी और एससीईआरटी के आधार पे ये सारे क्वेश्चन पैटर्न तैयार करके दिए गए हैं। इसमें प्रीवियस ईयर का भी आपका जो भी क्वेश्चन हुआ है एग्जाम, उसके भी प्रश्न उत्तर शामिल किए गए हैं। तो ये बुक आपके लिए बेस्ट होगा, यहाँ से आप इसको परचेज कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है, या फिर आप अपने नजदीकी रिटेल से जाके, बुक स्टॉल से भी जाके इस चीजों को खरीद सकते हैं। यहीं पे हम बात करें सामाजिक विज्ञान की, तो यहाँ पर प्रैक्टिस सेट बुक जो है आप लोग का एनसीईआरटी और एससीईआरटी का दिया गया है, आप इसे ले सकते हैं जो भी कक्षा नौ से दस की तैयारी करते हैं छात्र। साथ में विज्ञान विषय का भी आपको ये जो है प्रैक्टिस सेट बुक दिया गया है, और सामान्य अध्ययन का भी ये प्रैक्टिस सेट बुक दिया गया है, गणित का भी ये प्रैक्टिस सेट बुक दिया गया है, हिंदी का भी दिया गया है। तो सभी विषयों का जो है यहाँ पे मैंने आपको बुक दिखा दिया है। बुक का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, आप जो भी बुक खरीदना चाहते हैं वो खरीद सकते हैं। सिक्स टू एट का भी बुक का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप उसको खरीद सकते हैं। तो चलिए अब आपके जो मेन मुद्दे पे आते हैं। यहाँ पर बीपीएससी टीआरई वन का एग्जाम हुआ यहाँ पर, जहां पर आप लोगों का रिजल्ट भी घोषित किया गया। लेकिन यहां पर जिस दिन से फॉर्म निकला है उस दिन से लेकर आज तक, यानी कि रिजल्ट भी हो चुका है, नियुक्तियां भी हो चुकी हैं, यहाँ पे लोगों को अपना जिला आवंटित भी किया जा चुका है। उसके बाद भी यहाँ पर उन छात्रों को अब मौका दिया जा रहा है जिनको लगता है कि उनके साथ कुछ गलत हुआ है, उनके स्कोर कार्ड में गलती आई है, उनके रिजल्ट में गलतियां हुई हैं, उनको लेकर भी एक आपत्ति यानी कि ऑब्जेक्शन करने का यहाँ पर मौका दिया जा रहा है। लेकिन थोड़ा सावधान रहिएगा, क्योंकि ये मौका आपको भारी पड़ सकता है अगर आप गलत हुए तो। क्योंकि यहाँ पे देखिए वही आपत्ति करेगा ना जो जेन्युइन स्टूडेंट है। पहली चीज तो मैं बता दूं, यहाँ पे वो छात्र गलती से भी नहीं जाए जो छात्रों को लगता है कि मैं चालाकी करके यहां से भी आगे पार कर जाऊंगा।
क्योंकि अगर आप इस बार पकड़े गए और आपके साथ, क्योंकि बहुत सारे लोग, हजारों में ऐसे छात्र हैं जो कि इस प्रक्रिया से बाहर हुए हैं। आज का एक न्यूज अपडेट देखिएगा, उस न्यूज में आपको बताया गया है कि जो छात्र पकड़े गए हैं इसमें फ्रॉडगिरी करते हुए उनको अब जेल हो रहा है। तो ये थोड़ा सा सावधान रहिएगा आप लोग, वो लोग छात्र यहाँ पे पार करने का बिल्कुल मत सोचिएगा। लेकिन ये मुझे लगता है कि यहाँ पर वही जेन्युइन स्टूडेंट ही आपत्ति करेगा, वो अपने सारे डेटा दिखलाएगा। यहाँ पर उनको लगता है यहाँ पर कि हाँ हमारे साथ नंबर बढ़ सकते हैं, हमारा सिलेक्शन हो सकता है, तो उनको यहाँ पे ये अपडेट दिया गया है। चलिए मैं सीधे इसका ऑफिशियल वेबसाइट पे ले चलता हूँ और यहाँ पर bpsc TRE 2 से संबंधित भी चीजों को आपको मैं साझा करूंगा, तो प्लीज वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। तो दोस्तों आप हैं आपके अपने ऑफिशियल bpsc के ऑफिशियल वेबसाइट पे। आपको आपत्ति कैसे करना है पहले ये समझ लीजिएगा। आपको जाना है अप्लाई ऑनलाइन वाले सेक्शन पे। यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा आप इस पेज पे आ जाएंगे और ये से इस पेज पे तो नहीं आएंगे, पहले आपको यहाँ से क्लिक करना होगा और यहाँ से अप्लाई ऑनलाइन वाले सेक्शन पे जाना होगा और यहाँ पे आपको लॉगिन करना होगा। लॉगिन करते ही आप जो है इस पेज डैशबोर्ड पे अपने आएंगे, जो कि आपका डैशबोर्ड कुछ इस तरह से दिखेगा। यहाँ पे आपके सारी डिटेल दिखेंगे और यहाँ पे आपको जो है अपलोड ग्रीवियंस जो है चीज दिया गया है अपलोड करने के लिए, यहाँ पे आपको अपलोड करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पे सब कुछ अभी अवेलेबल, आपको अपना ओएमआर भी मिलेगा, इसको डाउनलोड जरूर कर लीजिएगा कि आपने कितने उत्तर सही किए हैं, क्योंकि जो छात्र को लगता है यहाँ पे कि हमने क्वेश्चन सही सही बनाए हैं, हमारा मार्क्स इतना आ रहा है और उनका सिलेक्शन नहीं हुआ है, उनको आपत्ति करने का यहाँ पे मौका दिया जा रहा है। तो आपको इसको भी डाउनलोड करके रखना होगा। दूसरी चीज, अपने डॉक्यूमेंट्स को भी यहाँ पे डाउनलोड कीजिएगा, क्योंकि इसका तो वेरिफिकेशन होगा ही, क्योंकि यहाँ पे पहले तो यही वेरिफिकेशन होगा कि आप ही वो जेन्युइन स्टूडेंट है जो कि यहाँ पे आपत्ति कर रहे हैं और इसकी मिलान की जाएगी। अगर यहीं पे आप पकड़े गए तो यहीं से आपको भाई आपको कानूनी कार्रवाई आपके ऊपर किया जा सकता है, क्योंकि ये चीजें मैं नहीं कह रहा हूं, ये चीजें जो है आपका नोटिफिकेशन कह रहा है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पे ये जो है आपका पेज ओपन हो जाएगा, जहां पे देखिएगा तो मैं सारी चीजें एक एक करके स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूं कि आपको करना क्या है। तो यहाँ पे देखिएगा, चीजों को समझने की कोशिश कीजिएगा। यहाँ पे बोला गया कि यदि टीआरई परीक्षा फल में संबंधित कोई शिकायत या आपत्ति हो तो शपथ पत्र के माध्यम से अपनी शिकायत आपत्ति जमा कर सकते हैं। जी हाँ, आपको बता दें कि यहाँ पे ध्यान रहे कि आपकी शिकायत आपत्ति गुण दोष के आधार पर सही पाई जाती है तो तदनुसार यहाँ पर जो है सुधारात्मक कार्रवाई की जाएगी, यानी कि इसके ऊपर कार्रवाई होगी। परंतु यदि आपकी शिकायत या आपत्ति गलत पाई जाती है तो उसी के अनुसार, है ना, तदनुसार यहाँ पर जो है अगर यहाँ पे गलत पाई जाती है तो आपके विरुद्ध यहाँ पर कार्रवाई भी की जाएगी और आगामी परीक्षा में भाग लेने से आपको बैन किया जाएगा, यानी कि प्रतिबंधित किया जाएगा। तो सीधे सीधे चेतावनी है आप लोगों को, वही लोग यहाँ पर आपत्ति करेंगे जिनको सही में लग रहा है कि हम कहीं ना कहीं गलती हैं। अगर यहाँ पर आयोग गलती है, अगर आपको ऐसा लगता है यहाँ पर कि आप गलत हैं और आप पकड़े जाएंगे तो ऐसा गलती मत कीजिएगा, क्योंकि अगला मौका भी आप यहाँ पे खो बैठेंगे। तो सीधे सीधे आप यहाँ से बाहर हो जाएंगे, आगामी परीक्षा में आप पार्टिसिपेट नहीं कर सकेंगे।
यहाँ पे आपको बता दें कि यदि मान्य हो तभी निम्न बिंदुओं पर आपको शिकायत आपत्ति दर्ज कर रही है। यहाँ पर आयोग यहाँ पे देख सकते हैं। तो पहला है कि याचिका आरक्षण का लाभ नहीं मिला, याचित, याचित है सॉरी, तो याचित आरक्षण का लाभ नहीं, मतलब कि वैसे स्टूडेंट जो कि कैटेगरी में है और उनको आरक्षण का लाभ नहीं मिला, मतलब कि अगर मान लीजिए कि आप एससी कैटेगरी में हैं, कट ऑफ देख लीजिएगा, कट ऑफ वाला पीडीएफ भी आपको वेबसाइट पे अवेलेबल है, आपका उतना कट ऑफ है, फिर भी आपके कट ऑफ के अनुसार जो है आपको उतना मार्क्स नहीं मिला, मतलब मार्क्स तो मिला लेकिन वो बराबर है, पर फिर भी आपको डिस्क्वालीफाई किया गया है। तो यहाँ पे वो चीजें को लिखना होगा, जो भी आपका शिकायत है उसको डिस्क्रिप्टिव फॉर्मेट में यहाँ पे लिखना होगा, अपने विषय को यहाँ पे लिखना होगा, जो कि 150 कैरेक्टर में लिखना होगा, ठीक है। फिर यहाँ पे प्लीज सेलेक्ट द कॉलम, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, जो भी आपका शिकायत है उसी पे कीजिएगा, एक बात ध्यान रखिएगा, ऐसा नहीं कि सब पे आप कर दिए, ठीक है। और यहाँ पे फिर जो है अपलोड कीजिएगा अपने आरक्षण का जो है प्रमाण पत्र, यहाँ पे अपलोड कर दीजिएगा, इसी से मिलान किया जाएगा, यहाँ पे फाइल आपका देखा जाएगा, उसी से मिलान किया जाएगा, ठीक। दस्तावेज सत्यापन में त्रुटि के कारण अयोग्य सूची में शामिल। अब यहाँ पे है डॉक्यूमेंट सत्यापन में अगर कोई गलती है, है ना, त्रुटि के कारण अयोग्य सूची में शामिल, अगर इसके लिए कमिल, देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट दे दिया गया है कि अगर आप यहाँ पे शिकायत कर रहे हैं, चूंकि ये शिकायत है, ये तो आपत्ति हो गया, लेकिन ये शिकायत है, दस्तावेज सत्यापन में त्रुटि के कारण अयोग्य सूची में शामिल है, तो इसके लिए आप जो भी संस्था है या फिर जो भी एक इंस्टीट्यूशनल बॉडी है जो कि आप यहाँ पे शिकायत करेंगे, तो इसको लेकर यहाँ पे चीजों को डिस्क्राइब करना है, कौन ऐसे लोग हैं, जैसे कि मान लीजिए कि उनका शिकायत आप कर रहे हैं, ऐसे लोग शामिल हैं, उसका भी पीडीएफ बना के आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा। अच्छा, अगला है कि भाषा के पेपर के प्राप्तांक में त्रुटि के कारण अयोग्य सूची में शामिल है। अब यहाँ पे बहुत सारे लोग कंप्लेन कर रहे थे कि जैसे कि मेरा भाषा में नंबर ज्यादा आ रहा है और यहाँ पे जो है मुझे वहीं पे अयोग्य कर दिया गया है। तो मैंने आपको एक एग्जाम्पल भी दिखलाया था वीडियो बनाकर एक छात्र का, उनका कैलकुलेट करने पर, है ना, कैलकुलेट करने पे जो है उनका यहाँ पे मार्क्स ज्यादा आ रहा था अकॉर्डिंग टू द उनके जो रिमार्क दिए गए हैं, कट ऑफ दिया गया है उनके अनुसार, लेकिन उनका रिजल्ट ही अयोग्य घोषित कर दिया गया। मैंने इसके ऊपर एक वीडियो बनाया हुआ है, आप लोग देख लीजिएगा, कंप्यूटर साइंस से संबंधित है वो छात्र। तो यहाँ पे जो है आप अपना क्या करेंगे, यहाँ पे अपना वो सारा डिटेल डालिएगा कि ये आपके ये जो प्रॉब्लम है आपको डिस्क्राइब करना होगा और उसका एक प्रति जो है अपलोड करना होगा। किसका, जो आपका ओएमआर सीट है उसका, यानी कि आपने जो है आ, उसको अपलोड कर लीजिएगा कि आपने जो है इतने सही क्वेश्चन किए हैं, उसका मिलान किया जाएगा। अब यहाँ पे जो है भाषा के, ये तो हो गया, ये ये आपका आपत्ति हो गया। फिर उसके बाद जो है चौथा है लाइन यहाँ पे कि मुख्य पेपर का प्राप्तांक कट ऑफ के बराबर होने, देखिए मुख्य पेपर में यानी कि जो आपका एग्जाम हुआ है ये कट ऑफ पेपर, यानी कि जो जैसे मान लीजिए आप कंप्यूटर साइंस हैं तो कंप्यूटर साइंस में आपका जो कट ऑफ के बराबर होने और उम्र और नाम के आधार पर कट ऑफ के ऊपर रहने और भाषा दस्तावेज के आयोग सूची में नहीं रहने के बावजूद चयन नहीं हुआ।
तो ये अगर आपकी समस्या है तो इसमें आपको ये सारे ग्रीवियंस डालना होगा, यानी कि आपका अपना जो डिस्क्राइब करना होगा और उसमें आपको जो है अपना डॉक्यूमेंट्स डालना होगा, अपलोड करना होगा किस चीज का, तो अपने जो है ओ एम आर का। क्योंकि आपको यहाँ पे देखा जाए तो मार्क्स से संबंधित है चीजें, तो यहाँ पे कट ऑफ के बराबर होने, यानी कि मान लीजिए कि कंप्यूटर साइंस में कट ऑफ गया है अगर चौसठ मान ले हम यहाँ पे, है ना, सेवेंटी मान ले, जो भी आपका कट ऑफ गया हुआ है उसके अगर आपका मार्क्स बराबर है और एज क्राइटेरिया मिलाए हैं, आपका डेट ऑफ बर्थ जो कट ऑफ डेट दिया गया है उसके अनुसार भी आपका यहाँ पर भाषा और दस्तावेज के आयोग में आपको अयोग्य में दस्तावेज के अयोग्य सूची में नहीं रहने के बावजूद चयन नहीं होना नहीं हुआ है, उसको यहाँ पे अपलोड करना। तो यहाँ पे मेन आपका आपका जो है ना O M R final marksheet का, यानी कि जैसे फाइनल मार्कशीट कह रहा हूँ, आपका जो है आ, जो कि मार्क्स आया है ओ एम आर डाल दीजिएगा यहाँ पर अपना मेन जो एग्जाम दिए हैं उसका, तो ये चीजें यहाँ से चेक किया जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो है पांचवा लाइन है, मुख्य पेपर का प्राप्तांक कट ऑफ से अधिक होने, जैसे कि आपका जो है कट ऑफ से अधिक है और भाषा और दस्तावेज में अयोग्य सूची में आपको नहीं रहने के बावजूद चयन नहीं हुआ, तो उनका भी शिकायत यहाँ पे, तो ये आपत्ति ही है, ठीक है। तो ये आप डाल सकते हैं यहाँ पे कि आपका जो है कट ऑफ से अधिक है मार्क्स, लेकिन जो है अयोग्य सूची में नहीं रहने के बावजूद भी चयन नहीं हुआ यहाँ पे, तो अयोग्य लिखा हुआ है यहाँ पे, ध्यान से देख लीजिएगा, है ना। अगर आपका जो है कट ऑफ मार्क्स से अधिक नंबर आया हुआ है और भाषा और डॉक्यूमेंट्स के अयोग्य सूची में आपको नहीं रहने की वजह से भी आपका चयन नहीं हुआ है, तो उसके ऊपर शिकायत आप कर सकते हैं यहाँ पे। मुख्य पेपर में प्राप्तांक में त्रुटि, यानी कि आपका जो मेन पेपर है उसमें त्रुटि है, तो आपको यहाँ पे बताना होगा, है ना। जैसे कि आपका जैसे कि बीकॉम है, है ना, या कॉमर्स है, कॉमर्स से आपने एग्जाम दिया है, ठीक है, तो आप उसमें देखिए कंप्यूटर में दिया है तो कंप्यूटर का देखिए मेन पेपर उसी को कहा जा रहा है यहाँ पे, और लैंग्वेज पेपर जिसमें कि क्वालिफाई है उसको कहा जा रहा है भाषा पेपर, ठीक है। अब अन्य संक्षिप्त विवरण यहाँ पे आप दे सकते हैं जो भी आपको लगता है। तो अन्य में जो भी आप शिकायत दर्ज करना चाहते हैं तो उसका एक पीडीएफ अपलोड यहाँ पे कीजिएगा। तो ये चीजें तो बहुत सारे लोग उनका भी पीडीएफ अपलोड कर देंगे। जो लोग यहाँ पे अंडर एज में रहते हुए ही उन्होंने एग्जाम दे दिया, एसटीईटी का उनके पास सर्टिफिकेट है या नहीं है इसकी जांच नहीं हुई है, इस चीज का भी विवरण यहाँ पे आप डाल सकते हैं और यहाँ पे जो है आप इसको अपलोड कर सकते हैं उनका डॉक्यूमेंट, तो उनको उनके ऊपर कार्रवाई होगी और उनको बाहर किया जाएगा। लेकिन अगर वो जांच में सही होते तो कार्रवाई आपके साथ हो सकती है। फिर आपको जो है ये फाइनल सबमिट एप्लीकेशन पे जाके सबमिट कर देना है। तो ये चीजों को समझ गए आप लोग यहाँ पे मैंने जो जो बताया है और कौन कौन से आपको यहाँ पे इसके साक्ष्य के रूप में अपलोड करने हैं चीजों को, वो भी मैंने आपको बताया है, ठीक है। तो ये चीजें आपको करनी है, लेकिन ध्यान में रखिएगा अगर आप बीपीएससी का जो अगला एग्जाम देने जा रहे हैं, bpsc TRE 2 देने जा रहे हैं, तो आपको अपना जो है सिलेबस समझना होगा पहले, उसके लिए आपको जो है बुक समझना होगा और तैयारी में लगना होगा, क्योंकि समय यहाँ भी आपके पास बहुत कम है। और इसकी तैयारी को लेकर जो है लगातार मैं आपको बुक भी बता रहा हूँ, उसको लीजिए और पढ़ना शुरू कीजिए। क्लास सिक्स टू एट के बहुत सारे छात्रों की बहुत सारी मांगे हैं अभी यहाँ पर, उनका भी मैं लिस्ट लेकर आऊंगा जल्दी आप लोग के लिए। अगर आपसे कोई सुझाव यहाँ पर आपको लगता है कि कोई सुझाव देना चाहिए आयोग को, तो प्लीज कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, उसके बारे में जरूर वीडियो बनाया जाएगा। तो ऐसे स्टेप बाय स्टेप जाकर जो है आप ग्रीवियंस कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पे, जो कि मैंने सारा डिटेल एक एक करके आपको अपडेट किया है। तो जिन छात्रों को ऐसा लगता है यहाँ पे, तो अपलोड अपना ग्रीवियंस करेंगे और अपना जो है शिकायत दर्ज करेंगे यहाँ पे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में। जय हिंद।